Astrotech Lab में आप सभी का स्वागत है। चलिए आज के हेल्थ एंड वेलनेस प्रोग्राम में हम देखते हैं Diabetes से जुड़े कुछ मिथ एंड ट्रुथ। Diabetes आमतौर पर मधुमेह के नाम से जाना जाता है। Diabetes में या तो हमारे शरीर में इंसुलिन बनता ही नहीं है या हमारे शरीर की कोशिकाएं इंसुलिन के प्रति संवेदनशील नहीं रह जाती और शुगर उनमें स्टोर न होकर खून में मौजूद रहती है। टाइप वन Diabetes में हमारा शरीर इंसुलिन बनाना ही बंद कर देता है। यह एक ऑटो इम्यून डिसीज रहता है। हमारे शरीर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है तो इस स्थिति को Diabetes कहा जाता है। यह इंसुलिन की कमी के कारण होता है। इंसुलिन एक हार्मोन है जो पाचन से बनता है। यह हमारे शरीर में खाने को ऊर्जा में बदल देता है। Diabetes के मुख्य जो प्रकार है उसमें टाइप वन और टाइप टू इस तरह से डिवाइडेशन किया है। डीएम पर्याप्त इंसुलिन का उत्पादन करने के लिए अग्नाशय की विफलता यही टाइप वन का मुख्य कारण है। और टाइप टू में डीएम इंसुलिन प्रतिरोध से शुरू होता है। एक ऐसी एक स्थिति है जिसमें कोशिका इंसुलिन को ठीक से जवाब देने में विफल होती है। ये जानते हैं कि स्वस्थ व्यक्ति की शुगर बढ़ने का कारण क्या होता है। दरअसल सुबह शुगर इसलिए बढ़ती है क्योंकि रात में सोते समय व्यक्ति के शरीर में सभी हार्मोन्स को कंट्रोल करने के लिए में अधिक मात्रा में इंसुलिन बनाता है। इसी वजह से शरीर में शुगर की मात्रा अधिक हो जाती है। आमतौर पर देखा गया कि ब्लड में शुगर बढ़ जाने से व्यक्ति को बार बार प्यास लगती है, उनका गला सूखा सूखा सा महसूस रहता है और जितनी अधिक मात्रा में व्यक्ति पानी पीता है उतनी ही अधिक बार उसे यूरिन भी जाना होता है। पानी ना पीने पर यूरिन की मात्रा कम हो सकती है। नॉर्मल शुगर की अगर बात करें तो आमतौर पर भूखे रहने पर शुगर की मात्रा 70 से 110 के बीच होती है। खाना खाने के आधा घंटे बाद यह मात्रा बढ़कर 110 से लेके 140 तक हो सकती है। जिस व्यक्ति को 75 ग्राम ग्लूकोज खाकर दो घंटे बाद टेस्ट करना है उसे कहीं नहीं जाना चाहिए, बल्कि वही ठहरना चाहिए। एक डेढ़ घंटे घूम आने से इस टेस्ट के रिजल्ट्स पर इसका असर होता है। अगर नॉर्मल रीडिंग की बात करें तो आमतौर पर जो लोग पूरी तरह से स्वस्थ होते हैं और जिन्हें Diabetes की परेशानी नहीं होती, उनमें नॉर्मल ब्लड शुगर का लेवल 70 से 99 मिलीग्राम डीएल के बीच में होता है। बता दें कि ब्लड शुगर का ये जो स्तर है, वह फास्टिंग में भी होता है, यानी कि व्यक्ति आठ घंटे या उससे अधिक समय से भूखा हो सकता है। आमतौर पर शुगर कब होता है ये देखते हैं, जब हमारे शरीर में पेक्रियाज, जिसे हम अग्नाशय कहते हैं, इंसुलिन का उत्पादन करना कम कर देता है या बंद कर देता है तो हमारे ब्लड में ग्लूकोज का स्तर बढ़ने लगता है। हम बीमारी के साथ कई लक्षण लेकर आते हैं, जो हमें संकेत देते हैं कि हमारा शरीर स्वस्थ है या नहीं। शुगर के प्राथमिक लक्षण क्या हैं? अगर आपको चोट लगती है और वह जल्दी ठीक नहीं होती, चिड़चिड़ापन बढ़ जाता है, नज़र में धुंधलापन हो जाता है, बहुत ज़्यादा थकान हो जाती है, नॉर्मल से बहुत ज़्यादा भूख भी लगती है, वज़न कम होने लगता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है या फिर स्विंग ऑफ मोड होता है, यह सारे लक्षण Diabetes के माने जाते हैं। जब आपको Diabetes होती है तो शुगर में कौन सी सब्जियां नहीं खानी चाहिए, इसका पालन करना अनिवार्य है। चुकंदर चुकंदर भले ही स्वाद में अच्छा लगता है, फिर भी बेहतरीन चीज़ मानी जाती है, लेकिन Diabetes के रोगी के लिए यह सही नहीं है। बीन्स भले ही मीठा ना हो, लेकिन इसमें स्टार्च भरा हुआ रहता है। टमाटर सिट्रिक एसिड से भरा हुआ रहता है। कॉर्न स्वीट मिठास से भरा होता है, इसमें स्टार्च भरपूर मात्रा में होती है। तो ऐसी चीज़ें जिसमें स्टार्च भरपूर मात्रा में हो, उसका हमें सेवन नहीं करना चाहिए। अनियंत्रित शुगर को कभी भी हल्के में नहीं लेना चाहिए। अगर आपको Diabetes की दवा लेनी है तो वह आधा घंटे से पहले आप ले सकते हैं। Diabetes में लाभकारी चीनी भी होती है। रक्त में शुगर के स्तर को कम रखने के लिए एक महीने तक अपने प्रतिदिन के आहार में एक ग्राम दालचीनी का आप प्रयोग कर सकते हैं। दालचीनी का इस्तेमाल आप शुगर की घरेलू दवा के रूप में भी कर सकते हैं, लेकिन यह लेने से पहले वैद्य की सलाह अवश्य लें। कुछ फलों में शर्करा की उच्च मात्रा होने के कारण ऐसे फलों को Diabetes के रोगियों को नहीं देना चाहिए, जैसे अंगूर, चेरी, अनानास, केला, सूखे मेवे, मीठे फल, उनका जूस, यह लेना अच्छी बात नहीं है। एक छोटे अंगूर में भी लगभग एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स होता है, इसलिए Diabetes के रोगी को इसका सेवन न करना ही उत्तम होता है। Diabetes को कंट्रोल करने के लिए एड एंड ऑन की Diabalife आप ले सकते हैं। यह कैप्सूल आपको Diabetes से राहत दिला सकती है। लोगों को इस बात की जानकारी नहीं होती कि Diabetes के दौरान दूध पीना बेहद फायदेमंद होता है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि एक गिलास दूध में आठ ग्राम प्रोटीन होता है, जो न सिर्फ Diabetes के मरीज के लिए बल्कि और भी कई बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। Diabetes के मरीज़ गुड़ का सेवन करते हैं तो उन्हें ज़रूर कम मात्रा में सेवन करना चाहिए, क्योंकि गुड़ में अत्यधिक शुगर के तत्व शामिल होते हैं, जिसकी वजह से Diabetes के मरीज़ का ब्लड शुगर बढ़ सकता है। गुड़ का ज़्यादा ग्लाइसेमिक इंडेक्स 84.4 होता है। इसके चलते Diabetes के मरीजों को गुड़ का सेवन करना उपयुक्त नहीं माना जाता। Diabetes के मरीज़ सभी तरह के चावल खा सकते हैं, लेकिन ब्राउन राइस वाइट राइस की तुलना में ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। वाइट राइस में स्टार्च की मात्रा ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से यह जल्दी डाइजेस्ट हो जाते हैं। Diabetes या शुगर में मरीजों को अपनी डेली डाइट में पके हुए पपीते का सेवन करना उत्तम रहता है। आप इसकी सलाद बनाकर भी खा सकते हैं नाश्ते और लंच के बीच के समय में, या फिर लंच या डिनर के बीच के समय में इसे खाना अधिक उपयोगी होता है। रिसर्च यह बताती है कि ग्रीन टी का सेवन करने से ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल लेवल और टाइप टू Diabetes का रिस्क भी कम हो जाता है। आप ग्रीन टी पी रहे हो, ब्लैक टी या हर्बल टी, चीनी का सेवन ना करें। आप चाहे तो अपनी चाय में नींबू डाल सकते हैं। Diabetes वाले मरीज पीनट्स या मूंगफली का सेवन कर सकते हैं। मूंगफली को रोस्ट करके कच्ची या साल्टेड या फिर प्लेन ही खाया जा सकता है। दिन में एक मुट्ठी मूंगफली खाने से Diabetes के मरीजों को काफ़ी फ़ायदा मिलता है। अगर आपको केला खाना है तो वह पका हुआ केला खाना उत्तम होगा, और आम खाना है तो मीठा फल होने की वजह से यह ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड है। आम में नेचुरल शुगर के साथ vitamin A, C, E, fibre, folate और कॉपर पाया जाता है, इसलिए Diabetes के मरीजों को यह दिया जा सकता है। Diabetes के रोगियों के लिए डांस करना एक महान गतिविधि हो सकती है। डांस करने से आपके पूरे शरीर की कसरत हो जाती है। ब्लड शुगर को कंट्रोल करने, कैलोरीज को बर्न करने, अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने और ख़राब कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए भी डांस या नृत्य करना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। यह आपके दिल के लिए भी बहुत अच्छा व्यायाम माना जाता है। अगर आपको मेथी खानी है तो मेथी के पत्ते फाइबर से भरपूर होते हैं, जो शरीर में पाचन क्रिया को धीमा करते हैं, जिससे शुगर का एब्सॉर्प्शन जल्दी नहीं होता। साथ ही इसके सेवन से शरीर में जो इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाने में यह मदद मिलती है। इसे पराठे, थेपला, वड़ा, ओटस, चावल या फिर इसकी सब्जी बनाकर आप खा सकते हैं। Diabetes के मरीजों के लिए गाजर बेहद फ़ायदेमंद होता है। गाजर में फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिससे ये आपके खून में बहुत धीरे धीरे शुगर रिलीज करता है। गाजर में विटामिन ए और मिनरल्स की अच्छी मात्रा पाई जाती है। आपकी सेहत के लिए बेहद फ़ायदेमंद होती है। Diabetes पेशेंट के लिए कच्चा गाजर खाना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। मित्रों, आज की इस वीडियो में हमने Diabetes से रिलेटेड विस्तृत जानकारी देखी है। हेल्थ एंड वेलनेस के प्रोग्राम में हम आगे ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण जानकारी के साथ आपसे रूबरू होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।